नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर हम बात करें बॉलीवुट के मास माराज अजय द्योगन की मूवी सैतान के बारे में तो यकीन मानिये दोस्तों इस मूवी की जो हाइप है इस समय सातवे आसमान पर चल लई है और इसको देख करके जो अजय द्योगन को ना पसंद करते हैं या जो अजय द्योगन को हेट करते हैं उनकी बुरी तरीके से जलके राख हो गई है आगे से गिली और पीछे से पीलिस टाइम हो चुकी है और मैं देख रहा हूँ जो यूटूब में बड़े बड़े यूटूबर है जिनके सस्क्राइबर देखा जाए लाखों में है वो सैतान मूवी को लेकर के कुछ जादा वीडियो नहीं बना रहे हैं लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्तों क्योंकि सैतान मूवी की इस समय हाइप काफी तगड़ी बढ़ चुकी है और देखा जाए दोस्तों अजय दियोगन इस मूवी के प्रिमोशन में कोई कोर कसर भी नहीं छोड़ रहे हैं और जिस आप से इसकी हाइप बनी हुई है मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये जो मूवी है अपने पहले दिन ही कम से कम 20-25 करोन का केलेक्शन कर सकती है वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि सैतान मूवी लाइफ टाइम कितना केलेक्शन कर सकती है क्या ये मूवी दो से ठाइसो करोन का भी केलेक्शन कर सकती है क्योंकि इसकी हाइप काफी तगड़ी बनी हुई है वही अगर प्रमोसर में देखा जाए अजय दोगन कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ रहे है और हाली में देखा जाए इसका हम लोगों को बहुत बड़ा एक्सामपल भी देखेने को मिला क्योंकि सोसल मीडिया पर कुछ फोटो में काफी तेजी से वाइरल हो रही है जो कि आप साफ साफ स्क्रीन पर भी देख रहे हैं कि सैतान मूवी का जो प्रमोसर में इस समय प्रुष खलीफा में हो रहा है और वहाँ पे देखा जाए हम लोगों को अजय दियोगन की पोटो और आर मादवन और जोतिका के साथ साथ सैतान मूवी का पोस्टर भी देखने को मिला है इससे आप समझ सकते हैं कि इस मूवी की हाइप कितनी तगड़ी बन चुकी है और दोस्तों मैंने आप से ये भी कहा था इससे पहले वाली वीडियो में कि सैतान मूवी का जब सेकेंड गाना रिलीज होगा तो यकीन मानिए इसका बुक माई सो में इंटरेस्ट काफी तेजी से बढ़ेगा और बुक माई सो का जो इंटरेस्ट होता है न दोस्तों वो बॉलीवुड मूवियों के लिए काफी महत्तुपूल होता है क्योंकि बुक माई सो में वही लोग इंटरेस्ट दिखाते हैं जिनको मूवी देखने जाना होता है और ऐसे में देखा जाए दोस्तो इस movie का जो interest rate है अब तक 53,000 के आसपास पहुँच चुका है फिलाग दोस्तो इस समय देखा जाए इसका 52.55 के interest है लेकिन जब तक आपके पास ये वीडियो जाए तब तक इसका interest rate 53,000 भी हो जाए और मैंने आप से कहा था कि जब ये movie release जब तक होईगी तो इसका interest rate लाख तक पहुच सकता है और वैसे भी दोस्तो जहां इस movie के advance booking खुल जाएगी ना तो यकीन मानिये इसका interest rate खोड़े की रफ्तार से भागने वाला है इसमें कोई भी दोराए नहीं है वहीं अगर हम advance booking की बात करें हाला कि advance booking अभी तक के पूरे all और इंडिया में पूर रूप से नहीं खोली गई है लेकिन मैं कुछ report देख रहा था उसमें ये बताया जा रहा है कि 3 या 4 मार्ट से इसकी advance booking पूरे इंडिया में खोल दी जाएगी और ऐसे में अजय दियुगन के जो fans हैं कि ये जिम्मेदारी बनती है कि वो सैतान मूवी को जादा से जादा support करें क्योंकि अगर सुरुवात अच्छी होगी तो दोस्तों अंद भी बहुत गजब का होगा और सन 2024 में मार्ट माराजा बैक टू बैक धमार का मचाते बैद दिखेंगे वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि अजय दिवगन की ये मूवी सैतान lifetime कितना के लेक्शन कर सकती है क्या ये 200 करोन की कमाई का अकड़ा छू सकती है कि नहीं क्योंकि दोस्तों जिस हिसाब से hype बन चुकी इसकी तो मेरे साब से तो ये मूवी देड़ सो करोन तो क्रास करने वाली है और इसमें कोई दोराय नहीं है और अगर इसका सुरुवाती विकेंड यानि की Friday, Saturday, Sunday, जवर जस निकल गया ना इन तीन दिन के अंदर इस मूवी ने अगर पचास करोन के उपर की कमाई कर ली तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ये मूवी आने वाले समय में साइब 200 करोन का भी आगरा छुजा है हाला कि दोस्तो मुझे तो उमीद है कि ये मूवी अपने सुरुवाती तीन दिन में 60-70 करोन का भी बॉक्स ओफिस के लेक्शन कर सकती है वैसे आपकी क्या राय है कि ये मूवी अपने पहले दिन कितना केलेक्शन करेगी और लाइफ टाइम के मामले में कितना केलेक्शन करेगी कमेंट में बताना मत बुलिएगा और वीडियो को जादा से जादा लाइक करिए इसलिए दोस्तों आप वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगी मास माराजा मूवी से छोटी से बड़ी अपडेट मिलते हम आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार बाई बाई